यदि आप अपने रास्पबेरी पाई, लैपटॉप, पीसी या इवन अपने पुराने सेल फोन को एज ए सर्वर यूज़ करना चाहते हैं, वो भी बिना किसी जटिल राउटर कॉन्फ़िगरेशन के या port forwarding आदि के, जिस पर कि आप WordPress, Nextcloud, web S S H, Nest जैसे सर्वर को होस्ट कर सकें, तो आज का ये वीडियो आपकी इसमें काफ़ी हेल्प करने वाला है। तो आइए जानते हैं इसके बारे में कि ये कैसे वर्क करेगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनिल और आप सभी देख रहे हैं TechChip YouTube चैनल। तो आज मैं आपको जिस मेथड के बारे में बताऊँगा उसका नाम है pagekite. ये आपके लोकल होस्ट सर्वर को पब्लिक इंटरनेट से जोड़ने का काम करता है, जैसे कि आप अपना एक कस्टम नेम भी दे सकते हैं। अब इससे यहाँ पर फ़र्क नहीं पड़ता कि आप यहाँ पर किस तरह का इंटरनेट प्रयोग कर रहे हैं। इवन आप अपने मोबाइल के हॉटस्पॉट से भी इसको यूज़ कर सकते हैं और ये अधिकांश कॉमन ओएस पर इजीली वर्क कर सकता है, जिसको कि आप कई तरह के टास्क में यूज़ ले सकते हैं, जैसे कि एस एस एच एक्सेस के लिए, अपने लोकल सर्वर्स को इंटरनेट पर एक्सपोज करने के लिए। ये वेब डेवलपर्स, हैकर्स, थिंकरर्स आदि के काफ़ी काम आ सकता है। जैसे कि मैं आपको इसका डेमो दिखाता हूँ कि आप इसको किस तरह से यूज़ में ले सकते हैं। देखिए, ये वैसे तो एक पेड सर्विस है, पर आपको यहाँ पर एक महीने का फ्री ट्रायल भी मिल जाता है कुछ लिमिटेशंस के साथ, जो कि आपके काम के लिए काफ़ी है। तो इसको यूज़ करने से पहले हमें इस पर रजिस्टर करना होगा, जो कि काफ़ी आसान है। आप सिंपल से साइन अप पर क्लिक कीजिए। इसके बाद अपना ईमेल एड्रेस टाइप कीजिए, फिर आप यहाँ पर काइट का नाम सेट कीजिए। इस नेम की मदद से ही आप अपने लोकल सर्वर को एक्सेस कर पाएंगे। तो जो भी आप नाम यहाँ पर सेट करना चाहते हैं वो कस्टम नेम आप यहाँ पर सेट कर दीजिए। यदि वो फ्री होगा तो यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। इसके बाद क्लिक कीजिए साइन अप बटन पर। साइन अप करने के बाद आपको अपने ईमेल को वेरीफाई कराना होगा। तो जो ईमेल एड्रेस आपने सेट किया है आपको वहाँ पर इस तरह का ईमेल आएगा। यहाँ से आप अपने pagekite अकाउंट को एक्टिवेट कर सकते हैं। आप इस लिंक पर क्लिक करके अपने ईमेल को वेरीफाई कर लीजिए और आपको नीचे अपने पूरे अकाउंट की डिटेल मिल जाएगी, जैसे कि आपका अकाउंट का टाइप क्या है, ईमेल एड्रेस कौन सा है, उसका पासवर्ड क्या है, आपने जो भी डोमेन नेम सेट किया है वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। तो अभी आप इस क्रेडेंशियल का प्रयोग करके इस पर लॉगिन कर सकते हैं, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ। लॉगिन करने के बाद आप यहाँ से अपने अकाउंट को मैनेज कर पाएंगे। ये देखिए, यहाँ पर मेरा अकाउंट ओपन हो चुका है और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपके अकाउंट का टाइप क्या है, कितने महीने का ट्रायल अभी बचा हुआ है, कितना कोटा लेफ्ट है, कितनी काइट आपने यूज़ कर रखी हैं, कनेक्शन कितने बना रखे हैं, वो सब आपको यहाँ पर दिख जाएगा। तो अभी आप यहाँ से अपने पूरे अकाउंट को मैनेज कर सकते हैं। जैसे कि आपने pagekite का जो डोमेन सेट किया है, आप इसको यहाँ पर डिसेबल कर सकते हैं, इसको रीसेट कर सकते हैं या कोई नया काइट ऐड कर सकते हैं। तो अभी इसको यूज़ करने के लिए हमें इसको अपने सिस्टम पर इंस्टॉल करना होगा। आप इसको विंडोज़, मैक और लिनक्स जैसे ओएस पर इजीली सेटअप कर सकते हैं। आपको यहाँ पर इन सभी ओएस के लिए स्टेप्स मिल जाएंगे। तो जैसे कि यहाँ पर मैं Kali Linux का प्रयोग करूँगा तो आप इस स्क्रिप्ट को अपने सिस्टम पर डाउनलोड कर लीजिए। तो यहाँ से मैंने ये कमांड कॉपी कर लिया है जो कि pagekite की पाइथन की स्क्रिप्ट को डाउनलोड करेगा। तो मैं इसको अपने Kali Linux पर इंस्टॉल करूँगा। तो मैं अपनी काली मशीन पर आ गया हूँ। इसके बाद ओपन कीजिए अपना टर्मिनल और आप इस स्क्रिप्ट को यहाँ भी डाउनलोड करना चाहते हैं, आप उस फोल्डर पर आ जाइए। जैसे कि मैं इसको अपने डेस्कटॉप पर ही डाउनलोड करूँगा तो मैं अपने डेस्कटॉप पर आ चुका हूँ। उसके बाद जो आपने कमांड कॉपी की है उसको आप यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए। तो ये कमांड pagekite के स्क्रिप्ट को आपके सिस्टम पर डाउनलोड कर देगी। अभी आप देख सकते हैं ये मेरे डेस्कटॉप पर डाउनलोड हो रही है।
डाउनलोड होने के बाद हम इसको डायरेक्ट ही यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए दोस्तों, ये यहाँ पर डाउनलोड हो चुकी है। तो अभी मैं इसको रन कराता हूँ। तो इसको रन कराना काफ़ी आसान है। आप यहाँ पर सिंपल से टाइप कीजिए पाइथन थ्री, उसके बाद स्क्रिप्ट का नाम, फिर आप यहाँ पर पोर्ट नंबर टाइप कीजिए कि आप यहाँ पर कौन से पोर्ट नंबर को फॉरवर्ड करना चाहते हैं। तो मैंने टाइप कर दिया एट्टी। इसके बाद जो आपने pagekite का नाम सेट किया था वो डोमेन आप यहाँ पर टाइप कर दीजिए। जो भी pagekite का कस्टम डोमेन है वो आप यहाँ पर टाइप कर दीजिए। तो आपके लोकल सिस्टम पर जो भी सर्विस पोर्ट नंबर 80 पर रन हो रही होगी, आप उसको इस डोमेन की मदद से एक्सेस कर पाएंगे। तो अभी मैंने इसको रन करा दिया है। इसके बाद आप यहाँ पर इसको येस कर दीजिए। जो भी इसके टर्म्स एंड सर्विसेज हैं आप इसको यहाँ पर एक्सेप्ट कर लीजिए। इसके बाद आपको यहाँ पर लॉगिन करना होगा। तो जो भी आपने pagekite का अकाउंट क्रिएट करते समय ईमेल एड्रेस सेट किया था वो ईमेल एड्रेस आप यहाँ पर टाइप कर दीजिए। ईमेल आईडी टाइप करने के बाद आपको यहाँ पर अपना पासवर्ड टाइप करना होगा। तो जो भी आपने इसका पासवर्ड सेट किया है या जो आपको ईमेल पर रिसीव हुआ है, आप इससे यहाँ पर लॉगिन कर लीजिए। और अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लॉगिन हो चुका है। लॉगिन करने के बाद ये बोल रहा है कि आप इस सेटिंग को सेव करना चाहते हैं तो आप इसको सेव कर दीजिए ताकि यहाँ पर इस डिटेल को बार बार ना पूछे। और बस उसके बाद यहाँ पर pagekite की सर्विस स्टार्ट हो जाएगी, जिसको आप इजीली यूज़ कर सकते हैं। और अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर काइट फ्लाइंग हो रही है, यानी कि अभी आपके जो लोकल सिस्टम पर पोर्ट नंबर 80 पर सर्विस रन हो रही है, आप उसको इस यूआरएल की मदद से एक्सेस कर पाएंगे। जैसे कि मैंने इस यूआरएल को अपने ब्राउज़र पर ओपन कर लिया है और मैंने अपने लोकल सिस्टम पर एक वेब सर्वर स्टार्ट किया हुआ है, तो ये वेब सर्वर इस लिंक के द्वारा ओपन हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों, ये वेब सर्वर यहाँ पर ओपन हो गया है, वो भी H T T P S connection के साथ। तो अभी मैं इस यूआरएल की मदद से अपने लोकल वेब सर्वर को किसी भी डिवाइस पर और इंटरनेट पर कहीं पर भी यूज़ कर सकता हूँ। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, अभी मैं अपनी दूसरी डिवाइस पर आ चुका हूँ और मैंने इस एड्रेस को अपने ब्राउज़र पर ओपन किया और अभी आप देख सकते हैं ये यहाँ भी ओपन हो गया है, पर अभी एच टी टी पी पर ओपन हुआ है। यदि आप चाहें तो आप इसको एच टी टी पी एस पर भी ओपन कर सकते हैं, ये दोनों पर ही वर्क करेगा। और ये लीजिए, अभी एच टी टी पी एस पर भी रन हो रहा है। तो इस तरह से आप यहाँ पर अपनी कोई भी लोकल सर्विस को इंटरनेट पर कहीं भी एक्सेस कर पाएंगे। यदि आप इसको स्टॉप करना चाहते हैं तो कंट्रोल सी प्रेस कीजिए, तो यहाँ पर ये स्टॉप हो जाएगा। जैसे कि अभी मैं आपको एक और डेमो दिखाता हूँ। मैंने पोर्ट नंबर 8080 पर wordpress को सेटअप किया हुआ है, तो मैं अपने wordpress को इसके द्वारा एक्सेस करना चाहता हूँ, तो मैंने पोर्ट नंबर यहाँ पर सेट कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर ये pagekite वापस से स्टार्ट हो जाएगा। जो भी पोर्ट नंबर मैंने यहाँ पर सेट किया है ये उसके हिसाब से वर्क करेगा। तो अभी ये स्टार्ट हो चुका है। तो अभी मैं अपने लोकल wordpress को कहीं पर भी एक्सेस कर पाऊँगा, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने इसको अपनी दूसरी डिवाइस पर ओपन किया और अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरी लोकल wordpress की website इजीली एक्सेस हो पा रही है। तो अभी मैं इस website को इंटरनेट पर कहीं भी एक्सेस कर सकता हूँ, वो भी किसी भी डिवाइस पर।
तो इस तरह से आप यहाँ पर pagekite का प्रयोग कर सकते हैं। आप जिस भी पोर्ट नंबर को फॉरवर्ड करना चाहते हैं आप उसको इजीली फॉरवर्ड कर सकते हैं। उसके बाद आपके लोकल सिस्टम पर उस पोर्ट नंबर पर जो भी सर्विस चल रही है आप उसको इजीली एक्सेस कर पाएंगे। तो अभी आप इसको किसी भी काम में यूज़ ले सकते हैं। आपको यहाँ पर एक महीने का फ्री ट्रायल मिल रहा है कुछ लिमिटेड कोटा के साथ। और सबसे बढ़िया बात यहाँ पर यह है कि आपको यहाँ पर एक परमानेंट एड्रेस मिलता है जो कि बार बार चेंज नहीं होगा, जबकि ngrok जैसी सर्विस के अंदर ये एड्रेस चेंज होता रहता है। तो बस आपको यहाँ पर एक बार ही सेटअप करना है, उसके बाद आप यहाँ पर इसकी फ्री प्लान के अंदर इसको एक महीने तक यूज़ कर पाएंगे। और जब आपका प्लान एक्सपायर हो जाता है तो आप यहाँ पर दूसरे ईमेल का प्रयोग करके इसको वापस से एक्सेस कर सकते हैं। तो ये आपके कई जगह काम आ सकता है। आप इसकी मदद से एस एस एच को भी एक्सेस कर सकते हैं, जिसकी मदद से आप अपने रास्पबेरी पाई या किसी दूसरे सिस्टम को वर्ल्ड वाइड कहीं पर भी एक्सेस कर पाएंगे। तो बताइए दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी? यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और यदि आपका ethical hacking और cyber security में इंटरेस्ट है तो आप मेरे cyber tube dot net और TechChip dot net website को विजिट कर सकते हैं। आपको वहाँ पर मेरी प्रैक्टिकली काफ़ी सारी वीडियोज़ मिलेंगी, यहाँ से आपको बहुत कुछ जानने को भी मिलेगा। और यदि आप इस चैनल पर नए आए हैं, आपको ये जानकारी पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वो भी बेल आइकन के साथ, ताकि मैं इस चैनल पर कोई भी नई वीडियो पोस्ट करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत ही मिल जाए और वो वीडियो मिस ना हो पाए। तो अभी के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा, जल्दी ही मुलाकात होगी ऐसी किसी नए वीडियो के अंदर। नमस्कार।